Hello friends, welcome to my YouTube channel IESGATEWiz. इस वीडियो में SSC JE Civil Mains exam में जो पेपर हुआ था उन सभी क्वेश्चंस को ब्रीफ में डिस्कस करूँगा विथ देयर सोर्सेज। वो कहाँ से क्वेश्चंस फ्रेम किए गए थे, किन बुक से क्वेश्चन पूछे गए थे, किस कोड से क्वेश्चन पूछे गए थे, सो that आपको एक अप्रोच डेवलप हो जाए कि जो आप सब्सिक्वेंट प्रिपरेशन करोगे तो आपको किस लाइन ऑफ एक्शन पे काम करना है। तो ये सीरीज का पार्ट टू है जिसमें हम लोग, अ, दस नेक्स्ट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। So let's start. इसका PDF जो है वो पेपर कंप्लीट होने के बाद मैं आपको शेयर कर दूँगा अपने IESGATEWiz के ऐप पर, जहाँ पे आप फ्री स्टडी मटेरियल सेक्शन पे जाकर उसको एक्सेस कर पाओगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, अ, identify the, identify the behaviour study of soil, identify the behaviour study of soil in which zero air void unit weight is found. यहाँ पे जो ये टर्मिनोलॉजी यूज की है zero air void, zero air void का मतलब है कि जो हमारी जो वॉइड्स हैं, सॉइल है उसमें जो हमारी एयर वॉइड्स हैं वो हमारी जीरो हो रही हैं। वो किस केस में होंगी? थ्योरेटिकली जब हमारा जो डिग्री ऑफ सैचुरेशन है वो हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है, यानी जो भी वॉइड्स हैं उसमें सारे में पानी भरा हुआ है एंड जो डिग्री ऑफ सैचुरेशन है वो हंड्रेड परसेंट है। इस डिग्री जीरो एयर वॉइड के करस्पॉन्डिंग जो हमारा यूनिट वेट आता है ये हमारा थ्योरेटिकल मैक्सिमम यूनिट वेट आता है। तो हमारा ड्राई यूनिट वेट जो है वो हमारा G S gamma W upon one plus E होता है। जो वॉइड रेशियो है इसका फॉर्मूला होता है हमारा डब्ल्यू जी बाई एस। अब एस अगर आप हंड्रेड परसेंट डिग्री ऑफ सैचुरेशन रख दोगे तो जो थ्योरेटिकल मैक्सिमम यूनिट वेट आपका निकल के आएगा that is basically one upon W G, ठीक है। तो ये थ्योरेटिकल वेट है। हाइपोथेटिकली जीरो एयर वॉइड्स पॉसिबल नहीं होता है। तो जब हम थ्योरेटिकली बात करते हैं, जब हम कॉम्पैक्शन कर्व ड्रॉ करते हैं यूनिट वेट और वाटर कंटेंट के बेसिस पे, तो जब वाटर कंटेंट एक एक्स एक्सिस पे ले लिया, ड्राई यूनिट वेट हमने वाई एक्सिस पे ले लिया, एक मॉइस्चर कंटेंट के अलावा के करस्पॉन्डिंग हमें मैक्सिमम ड्राई यूनिट वेट मिल जाता है, ठीक है। अब अगर हम गिवन वाटर कंटेंट के करस्पॉन्डिंग जो थ्योरेटिकल यूनिट वेट आ रहा है हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन के करस्पॉन्डिंग, वो अगर लाइन ड्रॉ करते हैं तो वो मिलता है हमारा जीरो एयर वॉइड लाइन या हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन लाइन। यानी जीरो एयर वॉइड के करस्पॉन्डिंग जो हमें कॉम्पैक्शन कर्व में लाइन मिलेगी और जो हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन के करस्पॉन्डिंग जो लाइन मिलेगी वो सेम होगी, ठीक है। तो यहाँ से theoretical maximum unit weight corresponding to zero air voids हमें एक यूनिट वेट मिल रहा है, और ये हम किसमें निकाल रहे हैं, जब हम कॉम्पैक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। और जो हमारा ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट है ये वो वाटर कंटेंट है जिसके करस्पॉन्डिंग आपको मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी लेबोरेटरी में मिल रही है, ठीक है। इसको ओएमसी भी बोलते हैं या ओडब्ल्यूसी भी बोलते हैं। तो ये स्टडी हम करते हैं कॉम्पैक्शन टेस्ट में, और ये क्वेश्चन आपका जो है इसका जो कंसेप्ट है वो के आर अरोरा की बुक और भी स्टैंडर्ड बुक से मिल जाएगा, but I have referred this book. आपको यहाँ पर जो पैराग्राफ है यहाँ पर इसको आप पढ़ेंगे तो will able to understand कि how the question has been framed. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि I S 456 के अकॉर्डिंग हमारा अल्टीमेट लिमिट स्टेट, दो चीजों की बात कर रहा है, अल्टीमेट लिमिट स्टेट की बात कर रहा है, the partial factor of safety assigned for concrete. Material क्या है, कंक्रीट है, तो I S 456 हमारा जो पार्शियल सेफ्टी फैक्टर देता है वो दो एस्पेक्ट्स को कवर करता है, एक मटेरियल को कवर करता है, मटेरियल की स्ट्रेंथ को कवर करता है, और लिमिट स्टेट, कौन सा लिमिट स्टेट फॉलो कर रहे हैं being considered in the design, उस पर डिपेंड करता है। तो अब यहाँ पर मटेरियल दिया है कंक्रीट और हमारा अल्टीमेट लिमिट स्टेट की बात कर रहा है। तो अल्टीमेट लिमिट स्टेट में हमारे पास दो लिमिट स्टेट हैं, क्वेश्चन में और क्लैरिटी हो सकती थी। तो अल्टीमेट लिमिट स्टेट्स में we have two failure modes. Limit state of method में हमारे अल्टीमेट लिमिट स्टेट में लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स है और लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसिबिलिटी है। ठीक है, तो दो अल्टीमेट लिमिट स्टेट्स हैं हमारे पास। ठीक है, तो एज्यूमिंग कि हमारा कोलैप्स की बात कर रहा है, because सर्विसिबिलिटी में हमारा दोनों वन होता है which is not given in the option, तो ऑप्शन को ध्यान में रखते हुए will consider कि लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स की बात हो रही है और मटेरियल हमारा कंक्रीट है, तो हमारा क्लॉज 36.4.21 कहता है कि कंक्रीट के लिए आपको 1.5 लेना है लिमिट स्टेट ऑफ कोलैप्स में, और स्टील के लिए हमारा 1.15 लेना है। तो हमारा करेक्ट आंसर इसमें ऑप्शन 1 हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें हमें जो डायग्राम में दिया हुआ है इसमें बताना है कि ये किस टाइप का लेसिंग या बैटन सिस्टम है। ठीक है, ये आपने लेसिंग सिस्टम्स आपने पढ़ रखा होगा, कॉलम्स जो स्टील कॉलम्स हैं उनकी डिजाइन में आपने फील्ड पे भी देखे होंगे कि ये हमारे देख पा रहे हैं आपके दो कॉलम्स सेक्शंस हैं जहां पर ये जो आपको फ्लैट बार्स दिख रहे हैं, this is the lacing arrangement. ठीक है, अब हमें ये डायग्राम में बताना है, तो ये डायग्राम और ये डायग्राम आपको सेम है। तो रेफरेंस के लिए एस के दुग्गल की आप अगर बुक देखेंगे स्टील स्ट्रक्चर्स की लिमिट स्टेट डिजाइन की, तो यहाँ पर डायग्राम 8.2 में different types of lacing system के अरेंजमेंट्स दिए हुए हैं कि हम अपने बार्स को कैसे अरेंज कर रहे हैं। तो बेस्ड ऑन द अरेंजमेंट कि जो हमारे फ्लैट्स हैं वो कैसे आप अरेंज कर रहे हो, उनके बेसिस पे हमने इनको कैटेगराइज किया। इसमें सिंगल फ्लैट है, लेसिंग नॉन इंटरसेक्टिंग, आप देख पा रहे हैं इनके जो कनेक्शंस हैं, जो ये हमारा मेंबर है, आप इस तरह देखिए ये मेंबर है, तो ये जो कनेक्शंस हैं ये आपके इंडिपेंडेंट है दोनों, ठीक है, जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट पे। तो ये हमारा single flat lacing non intersecting, और ये हमारा जो है ये लेसिंग फ्लैट है, लेसिंग बार भी कह सकते हो आप इसको। दूसरे में हमारा जो कॉलम के साथ जो इंटरसेक्शन हो रहा है वहाँ पे हमारा कॉमन कनेक्शन है, तो इसको इंटरसेक्टिंग बोलेंगे, सिंगल फ्लैट लेसिंग इंटरसेक्टिंग। ये हमारा single flat lacing non mirror image जो है आई एस फोर रिकमेंड नहीं करता है, ध्यान रखिएगा, ये अरेंजमेंट रिकमेंडेड नहीं है। दूसरा है हमारा डबल फ्लैट लेसिंग इंटरसेक्टिंग, हमारे फ्लैट लेसिंग एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं और हमारा जो कनेक्शंस हैं वो भी कॉमन है जॉइंट्स पे, तो हमारा ये डबल फ्लैट लेसिंग इंटरसेक्टिंग और यही हमारा डायग्राम में दिया हुआ है। ये तीसरा है जिसमें डबल फ्लैट लेसिंग है और बैटन भी लगा हुआ है, ये भी हमारा कोड कहता है इसे आप रिकमेंड नहीं करोगे, तो ये दोनों हमारे रिकमेंड नहीं करेंगे। और जो हमारे लेसिंग सिस्टम है इसको एज अ कंप्रेशन मेंबर आप डिजाइन करोगे और उसको उसके बाद टेंशन के लिए हम चेक करते हैं, तो हमारा जो करेक्ट आंसर होगा डबल फ्लैट लेसिंग इंटरसेक्टिंग होगा, ठीक है, जैसा कि आपको यहाँ डायग्राम में भी दिखाया हुआ है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेनफॉल हो रही है हमारे पाँच दिन लगातार रेनफॉल हुई एक गिवन कैचमेंट में, ये हमारा मान लेते हैं कैचमेंट है, यहाँ पे रेनफॉल हो रही है, तो first day, second day, third day, fourth day, fifth day हमारा इतनी इतनी रेनफॉल हुई पर डे है, तो यही हमारी इंटेंसिटी हो जाएगी, two centimetre per day rainfall हुई, ये हमारी six centimetre per day rainfall हुई, फिर हमारी nine centimetre per day rainfall हुई और five centimetre per day rainfall हुई और हमारी three centimetre per day rainfall हुई। अब जब रेनफॉल जो हो रही है हमारा कुछ इसमें हमारा इन्फिल्ट्रेट कर जाएगा पानी, ठीक है, और हमारे आउटलेट पॉइंट पे कुछ ही यहाँ पर मिलेगा रन ऑफ, ठीक है। तो टोटल डायरेक्ट रन ऑफ की बात कर रहा है कितना मिलेगा, तो जो हमारा रन ऑफ को कंट्रीब्यूट करेगा, जो पानी यहाँ तक पहुंचेगा वो वो होगा जहाँ पर जो इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल है वो हमारा इन्फिल्ट्रेशन इंडेक्स से ज्यादा या उसके बराबर बराबर में तो सारा पानी अंदर चला गया, ठीक है। तो ये वाली सिचुएशन यहाँ पर आप देखेंगे टू सेंटीमीटर पर डे जो है ये लेस देन फाइव है, बिकॉज फाइव जो है हमारा three centimetre per day, ये भी हमारा less than or equal to five है। तो ये वाला जो पानी रेनफॉल हुई फिफ्थ डे और सिक्स डे, ये हमारा कंट्रीब्यूट नहीं करेगा रन ऑफ को, ये अंदर इन्फिल्ट्रेट कर जाएगा और जो नेट पानी बचेगा इन्फिल्ट्रेशन के बाद वो हमारा रन ऑफ को कंट्रीब्यूट करेगा। तो दूसरे तीसरे चौथे दिन के करस्पॉन्डिंग हम निकाल लेंगे six minus three centimetre per day multiplied by एक दिन की बात कर रहे हैं, nine centimetre minus three centimetre per day multiplied by one day, five centimetre minus three centimetre per day into one. इस, इसके करस्पॉन्डिंग जो हमें वाटर मिलेगा ये हमें रन ऑफ में कंट्रीब्यूट करेगा जो कि हमारा अलेवन सेंटीमीटर होगा। अब इस तरह के जो क्वेश्चन है हमारी रघुनाथ एच एम रघुनाथ की बुक है हाइड्रोलॉजी की, वहाँ पे इस तरह का एक न्यूमेरिकल सॉल्व है सेम कंसेप्ट पे, एग्जाम्पल थ्री पॉइंट सिक्स, इसे आप देख सकते हो।
और भी हाइड्रोलॉजी की सुब्रमण्या की बुक है, वहाँ पे भी कुछ क्वेश्चंस इस तरह के आपको मिल जाएंगे। आपके जो स्टडी मटेरियल है उसमें भी आपने इस तरह के क्वेश्चंस किए होंगे। तो करेक्ट क्वेश्चन आंसर जो होगा ऑप्शन ए हो जाएगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे डिफरेंट इक्विपमेंट्स दिए हुए हैं, हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा इंस्ट्रूमेंट बिटुमिन के लिए किस टेस्ट परफॉर्म करने के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे जो अपरेटस दिया हुआ है this is a viscometer, because orifice viscometer है ये, which is used for determining the viscosity of the bitumen. Softening point test में ये आपका रिंग एंड बॉल टेस्ट है, which is used for determining the softening point of the bitumen. Penetration test में this is a penetrometer, penetrometer which is used for determining the penetration values of the bitumen. Ductility test में आप बिटुमिन को यहाँ पर ब्रेक कर रहे हैं खींचकर, this is a ductility test. Reference के लिए देखेंगे आप जस्टो खन्ना की बुक में हमारा जो बिटुमिन का चैप्टर है इसमें सॉफ्टनिंग पॉइंट टेस्ट में ये आपका रिंग एंड बॉल अपरेटस दिया है। फ्लैश पॉइंट सेटअप में पेंस्की मार्टिन्स टेस्ट दिया हुआ है। पेनिट्रेशन टेस्ट में हमारा this is the penetrator, penetrometer, जहां से डायग्राम में उठाया गया है। उसके बाद पेनिट्रेशन के बाद हमारा जो है डक्टिलिटी में ये हमारा डक्टिलिटी की फोटोज दी हुई है, डक्टिलिटी मशीन में ये इस तरह अरेंजमेंट हम रखते हैं। And this is a orifice viscometer जो हमारा फर्स्ट डायग्राम में बना हुआ है। ये सारे जो इमेजेस हैं ये हमारी जस्टो खन्ना में अवेलेबल हैं। अगर आप इनके रिस्पेक्टिव I S codes पे भी जाएंगे तो वहां पे भी आपको ये मिल जाएगा। तो अब 305 से लेकर 306 पेजेस के बीच में हमें आपको ये रेफरेंस मिल जाएगा। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 16 में बोला है कि जो हमारा ग्रॉस बियरिंग कैपेसिटी है स्ट्रिप फाउंडेशन की, तो ग्रॉस बियरिंग कैपेसिटी को हम अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी भी बोलते हैं। ये दिया हुआ है हमारा 1.2 मीटर की डेप्थ पे क्ले पे 420 न्यूटन पर मीटर, 420 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, अगर हम फुटिंग का क्रॉस सेक्शन ले लें, ठीक है, तो 1.2 मीटर पे ये डेप्थ दी हुई है। इसके ऊपर हमारा ओवर बर्डन है, जो यूनिट वेट ऑफ सॉइल है क्ले का वो 20 kilo newton per metre cube है। और हमसे निकाल कहा जा रहा है कि नेट बियरिंग कैपेसिटी निकालना है। ठीक है, तो अरोरा की अगर आप बुक देखेंगे तो यहाँ पर 23 पॉइंट चैप्टर 23 में क्या डेफिनेशन कहता है, अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी वो बियरिंग कैपेसिटी है, वो ग्रॉस प्रेशर है फाउंडेशन के बेस पे जिस पर सॉइल हमारा शेयर पे फेल हो रही है। नेट अल्टीमेट बियरिंग कैपेसिटी क्या है, ग्रॉस प्रेशर जो आ रहा था उसके ऊपर जो आपका ओवरबर्डन प्रेशर है सॉइल का उसको माइनस कर दिया। तो यहाँ पर आपका 420 था, माइनस आपने 20 kilo newton per metre cube है और 1.2 डेप्थ है जो मिट्टी का सरचार्ज है फुटिंग के ऊपर, तो ये आपका हो गया 396 kilo newton per metre square.
तो ये बेसिक कंसेप्ट डेफिनेशन से क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पर लिखा भी हुआ है unit weight of foundation soil जो कि क्ले है यहाँ पर, और D is the depth of the foundation. It may be noted that overburden pressure, तो गामा डीएफ जो है ये ओवरबर्डन प्रेशर है existing even before the construction of foundation, ठीक है। अगर नेट सेफ बियरिंग कैपेसिटी पूछता तो आपका जो नेट अल्टीमेट आया उसे फैक्टर ऑफ सेफ्टी से डिवाइड कर देते हैं, जनरली हमारा थ्री वैल्यू लिया जाता है, ठीक है। तो ये कुछ कंसेप्ट्स हैं जो आपको किसी किसी बुक में मिल जाएँगे, तो आप इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन डी दिया हुआ है वो बिल्कुल करेक्ट है। न्यूमेरिकल भी कुछ सॉल्व्ड हैं, वहाँ से भी आप रेफर कर सकते हो। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा थ्योरेटिकल वेट स्टील बार का कितना है, जिसकी लेंथ जो दी है वो हमारी एट मीटर है और जो इसका डाया है वो ट्वेंटी एम एम है, ठीक है। और स्टील की density seven eight five zero K G per metre cube दी हुई है। तो रेफरेंस के लिए हम लोग चलते हैं I S one seven eight six में, जो नॉमिनल वेस्ट, नॉमिनल मास और डेंसिटी की बात करता है। ग्रॉस सेक्शनल एरिया का फॉर्मूला दिया है in M M square W upon जो हमारा वेट है, जो बार का वेट है, divided by point double zero seven eight five L. तो यहाँ पर आप इस फॉर्मूले को ध्यान में रखिए जब भी आप स्टील के साथ डील कर रहे हैं, नॉमिनल मास डील कर रहे हैं, तो डब्लू आपको निकालना है, ठीक है। Point double zero seven eight five जो ये वैल्यू है ये डेंसिटी को करस्पॉन्ड कर रही है seven eight five zero K G per metre cube into length हमारा आठ मीटर दिया है। ग्रॉस सेक्शनल एरिया आपका जो है ये आपका पाई बाई फोर डी हमारा ट्वेंटी स्क्वायर डायमीटर हो जाएगा, तो ये आ जाएगा तीन सौ चौदह पॉइंट थ्री। इसको सॉल्व करेंगे तो you will get W is equal to nineteen point six seven, जो कि हमारा यहाँ पर नाइनटीन पॉइंट सेवन टू। इसी के बेसिस पर हमारे कोड ने यहाँ पर टैबुलेट किया है कि अगर आपका ट्वेंटी एम एम साइज है, एरिया आपका तीन सौ चौदह स्क्वायर एम एम हो जाएगा, मास पर मीटर के जी two point four seven के जी, स्टैंडर्डाइज कर दिया है। तो इसको आप आठ मीटर का स्टील बार है तो आप इसको आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो ये बेसिक कंसेप्ट के बेसिस पर आपका निकाला गया है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन थ्री होगा। ये हमारा I S one seven eight six के कंसेप्ट से यूज हुआ है। उसके बाद आता है नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि which of the following constant factors relates stress in steel linearly with stress in adjoining concrete, ठीक है। कि जो भी हमारा रेनफोर्समेंट, ये मान लेते हैं रेनफोर्समेंट है, ये कंक्रीट है, तो यहाँ पर जो स्ट्रेन है और एडजॉइनिंग कंक्रीट में जो स्ट्रेन है वो हमारा दोनों सेम है। Strain in steel is equal to strain in concrete, और जो स्ट्रेस है it is some factor of stress in concrete जो एडजॉइनिंग कंक्रीट में, and this K factor is basically M factor which is known as modular ratio, ठीक है। And this is based on the strain compatibility This was the strain compatibility equation. तो ये हमारा जो एम है, this is given by modulus of elasticity of steel divided by modulus of elasticity of concrete. तो ये रेफरेंस के लिए बीसी पुनमिया की बुक में आप देखेंगे तो एग्जैक्टली क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम किया गया है। The stress is steel is linearly related to stress in adjoining concrete by a constant factor, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया है, called the modular ratio, defined as the ratio of modulus of elasticity of steel to that of concrete, and this is basic concept used in working stress method of design of concrete. तो करेक्ट आंसर यहाँ पर मॉडुलर रेशियो हो जाएगा। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। यहाँ पर बोलता है टिम्बर का टेस्ट स्पेसिमेन है और जो इसका क्रॉस सेक्शन है टिम्बर का वो हम देख लेते हैं क्या है, 50 क्रॉस 50, यानी 5 सेंटीमीटर चौड़ा है इसका क्रॉस सेक्शन और 5 सेंटीमीटर इसकी विड्थ है, मतलब हाइट है, और इसकी जो लेंथ है सैंपल की ये 15 सेंटीमीटर है। दिस लेंथ इज 15 सेंटीमीटर। तो इसकी जो वॉल्यूम होगी ये कितनी हो जाएगी, 5 सेंटीमीटर इंटू 5 सेंटीमीटर इंटू 15, this will be give you 375 centimetre cube. अब इसमें दूसरा वैल्यू क्या दिया है कि जब इसको वेट किया आपने टेस्ट के दौरान, इसका वेट आया 250 ग्राम, और साथ ही साथ बोला गया कि इसका जो मॉइस्चर कंटेंट था टेस्ट के समय ये हमारा 15% था। अब बोल रहा है कि हमारी स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालो, तो इस स्पेसिफिक ग्रेविटी टेस्ट परफॉर्म करने के लिए जो हमारा कोड है टिम्बर के लिए that is I S 1708 part 2, जिसमें हमारे पास जो सेम स्पेसिमेन दिया है वही यूज करना है आपको। मैकेनिकल टेस्ट परफॉर्म करते हैं, इसमें कोड ये कहता है कि अगर आपका मॉइस्चर कंटेंट नहीं है तो सीधे वेट बाई वॉल्यूम जो होगा वो आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी आप रिपोर्ट कर दोगे। तो वेट 250 ग्राम है डिवाइडेड बाई 375 हो गया, तो ये आता है 0.667। लेकिन यहाँ पर मॉइस्चर कंटेंट है तो एडजस्टेड स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको निकालना है, जिसमें percentage moisture content of test specimen आपको एक ये फैक्टर में कंसीडर करना है। तो 0.667 हो गया था, मल्टीप्लाइड बाई 100 अपॉन 100 प्लस एम यानी 15%। तो इसको सॉल्व करोगे आप तो हमारा जो आंसर दिया हुआ है इन्होंने 0.579 दिया हुआ है, ये करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है स्टूडेंट्स को। IS code के प्रोविजन से क्वेश्चन पूछा गया था। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा असर्शन रीजन है परमिबिलिटी ऑफ सॉइल को लेके कि permeability of soil continues to decrease with increase in dry density of soil, बिल्कुल सही है। Soil and water are compressible in nature, जो सॉइल के ग्रेन्स हैं ये हमारे इनकम्प्रेसिबल होते हैं। Soil as a complete mixture हम इसको कंप्रेसिबल कह सकते हैं बिकॉज इसमें हमारे एयर वॉइड्स हैं जो हमारे लोड के जब पड़ता है तो वो कंप्रेस होते हैं, but as a grain structure जो है वो इनकम्प्रेसिबल है, और जो पोर वाटर है सॉइल के अंदर वो भी हमारा इनकम्प्रेसिबल नेचर कंसीडर करते हैं। तो वेंकट रमैया की बुक है, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि आपका जो पोर वाटर है, सॉइल ग्रेन्स और pore water may be considered as incompressible in geotechnical engineering. तो इंपॉर्टेंट चीज है ध्यान रखना है, यहाँ पे सॉइल के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं तो इसे और बहुत सारे अदर पैरामीटर्स के साथ आपको रिलेट ना करें तो हमारा जो आर स्टेटमेंट है वो फॉल्स हो जाएगा। तो स्टेटमेंट हमारा 4 जो है वो करेक्ट है। तो I hope this video is helpful. अपने कमेंट्स जरूर शेयर करिए। I will be sharing more videos to complete this, uh, series. So thank you and all the best.